नमस्कार साथियो आपका बोड़ो स्वागत आपके अपने यूटूब चैनल लोडशिवा कलाशी योगेश कुमार पर आज हम आपके लिए TGT, PGT, LT, GIC, DSSB, KBS, NBS, NET, BA, MA, where 12th class English और उत्तर परदेश में आने वाली जूनियर एसिस्टेंट टीचर्स भरती इंग्लिस लैंग्वे से सम्मंदित लिट्रेचरी फोर्म्स और टरम्स का फर्ष्ट कंसेप्ट लेकर आए हैं जो आपकी परिक्साव के लिए बहुती महत्वपून है इसमें से चार या पांच अंकों का वस्या पूछा जाएगा परिक्सा में जाने से पहले इसी वीडियो को एक बार वस्या देख ले यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब वे लाइक करें अपने दोस्तों को सेयर करें जिससे हमको मोटिवेशन मिलता रह है और हम आपके लिए महत्वपूर्ण वीडियो लेकर आते रहें आपका और हमारा साथ यूही बना रहे आईए अब हम अपनी इस वीडियो को सुरू करते हैं कौ इलागी A अपके पलम और मौनिग ऑंट्वर् प्र नीर एक्स्पीज का 0 इस श्रों साह ग्रीक, अलेजी जे सोंग चंपोजड ओन दाट व सम नियर और नियर वन हैंस इज जे साइड सोंग नेक्स्ट अलेजी जे सेचल काइड लेरिक आई ए अ मौर्निंग सोंग और इसाइड सोंग ग्रीक दाटर्म अलेजी वाइड सोर्व वर अने पयम टेन इन अलॉचिक मेजर दाटर्यी जे आ एं एक्सरेश्स अप्ट ग्श्रॉच जेस्ठेस अवल्ह व। शरॉच और दाटर्यी जेस पर्सून ओर इंपर्सॉन Cole Ries speak of allergy as the form of poetry natural to reflective mind next allergy has the following type first personal it deals personal person as father family member for example Matthew Arnold's दिख बाई चैपल्स यह परसनल एलेजी का एक्जाम्पिल है नेक्स्ट नमबर टू इंपर्सनल इट दील्स इंपर्सनल परसनेज फ्रेंड्स हीज डियर फ्रेंड्स हीज नियर एंड रिलेटिव फोर एक्जाम्पिल्स मिल्टन लैसिडास जो 1637 में लिखी गई रिटिन उन्था डैट ओफ इज फ्रेंड एडवर्ड किंग जो उनके मित्र एडवर्ड किंग पर लिखी गई थी नेक्स्ट एक्जाम्पिल है अर्नोल्ड थाइरिस 1861 में आई रिटिन उन्था डैट ओफ अर्थर हूग जो अर्थर हूग कलोब पर लिखी गई नेक्स्ट टैनिसन इन मेमोरियम रिटिन उन्था डैट ओफ हैलम जो हैलम की मरत्व पर लिखी गई इस्पेंशन, एस्टोफल, इस्पेंशर की एस्टोफल written on the death of Philip Sidney, जो Philip Sidney की मृत्तु पर लिखी गई थर्ड, पैस्टोल एलजी, इन दपैस्टोल एलजी, पैस्टोल सिटिंग is created and the dead man is introduced as the sifford, nature becomes the active participant in mourning as Sally adonins, which come 1821, यान या थरोशिक किस में लिखी गई, written on the death of Keith, जो Keith की मृत्तु पर लिखी गई सेकिंड, बायन्स, लेमन्ट, फोर एडोनिन्स, नेक्स्ट, थोमस ग्रे एलजी इज, ना इदर प्योरली परसनल, ना तो वो व्यक्तिकत है, नोर प्योरली इंपरसनल, और ना व्यक्तिकत, बटे, मिक्सर ओब बोर्ट, लेकिन दोनों का मिस्रन है, एक्जाम्पिल, एज अलजी रिटेन इन ने कंट्री चर्च यार्ड, नेक्स्ट, करकरटी जो पालजी, फिर्स्ट, इज रिटेन ओन बोत सुबजक्ट, सिर्यस ओर गे, इसरेकिंड, परसनल, और ने परसनल, और परसनल, और पस्तौल, थर्ड गोलिट, इस एक्ट ओव टीज, तो सम परसन, लो नेक्स्ट नोट इन्पोर्टेंट क्वेस्चन फोर एक्जाम्स परिक्षा की दरश्टी से मैं तोगून पर्शन फर्स्ट वाट इस दा प्लेस ओ पोर्गिनों पैलेजी यानि एलेजी की तपत्ति कहा हुई उपर बता गया है ग्रीक जी आर डवली के ग्रीक सेगेंड क्वे इस्टोल एलेजी का नाम दीजिए जैसे सैली की है एड़ों इन्स के थर्ड ग्वेस्चन गिव एक्जाम्स यॉप ट्व एलेजी दो एलेजी के उधरन दीजिए जैसे एड़ों इन्स के और मैमोरियम कर फोर्थ क्वेस्चन राइट नोट उन अलेजी, एलेजी पर टिप्पनी किईजिए, जो उपर बताई गई है, वी रोट एडोट एडोनिंस, यानि एडोनिंस को किसने लिखा, पी बी सेलिन, इपिक, इपिक इजे टूली नरेटिव पोएम, एण इपिक इजे लोग नरेटिव पोएम, written on a heroic, great, and serious subject. The style of epic is elevated or softy. A heroic personality on whose action depends on the fate of tribute a nation or the human race is celebrated in the epic. Next, an epic theme. यानि महाकाव्यका केंद्रिय भाव या epic की theme. The theme of an epic is religion and scriptural. Kinds of epic, यानि epic के परकार. Epic के two परकार होते हैं. First, traditional epic, या folk epic, या primary epic. Second, literature epic. Some importance example of epic. Epic के कुछ महत्वपून उधारान. First, Greek epic poets Homer, Iliad and Odyssey. यानि Homer के दो महाकाव्य यानि epic हैं, Iliad and Odyssey. Second, diagonal section epic, बियो वुल्फ. Next, Milton's Paradise Lost, Virgil Aeneid, Wordsworths Preludes, Kate's Hypern. Next, Spencer the Fairy Queen, Leo Tolestai War and Peace, Dante Divine Comedy. ये कुछ महत्वपून epic हैं, जो अक्षर बोर्ड में पूछे जाते हैं. Next, note. Some important question for exam. परिक्षागी दरश्टी से कुछ महत्वपून question. First, that define epic. Epic को परिवासित कीजिए, सुक्सम सब्दों में. Second, question. How many kinds of epic are there? यानि epic के कितने परकार होते हैं, परकार बताईए. Third question, the name for epic. चार महा काववे के नाम लिखे. Fourth question, write two epic writers name. यानि epic writers के दो epic writers के नाम लिखे. Fifth, who is the writer of the epic? Beowulf. यानि Beowulf का writer कौन है? ये question साथियों मैंने आपकी skill परकारने के लिए दिये हैं. जो concept उपर बताया गया है. इनके answer उसी concept से देख लेना. Larrick. The word larrick is derived from the Greek word liar a musical instrument. Next. It is a Greek song. It may be defined as a short musical poem which dealing a single mood or emotions of the poet. Next. Caracarties of Larricks. First. It is a short musical poem. Second. It is an expression of only one mood or emotion. Third. It is a well organized poem. Fourth. It is unpremediated. Fifth. It deals poet single emotions. Six. It is a musical and Greek song. Next. Note. P.B. Sally, Dryden, Daniel, Tennyson are the greatest lyric poet. Those who and is the word poetry. P.B. Sally is the greatest lyric poet of romantic age. यानि रोमांटिक एज के P.B. Sally महांतम लेरिक पोएट हैं. Tennyson is the finest or greatest lyric poet of Victorian age. Victorian age के Tennyson greatest lyric poet हैं. Next. Note. Some importance question for exam. Exam. Exam की दरश्टी से महतवपून परसन. First. What is the place of organ lyric? यानि लेरिक की उत्पत्य स्थान. जो उपर के concept में बताया है. Second. Give two characters of lyric. Lyric के दोगुन या qualities बताईए. Third. Who is the greatest lyric of the romantic age? Romantic age के greatest lyric poet कौन हैं? उपर बताया गया है भी. Fourth. Who is the finest lyric poet of Victorian age? Victorian age का कौन सा finest और greatest lyric poet है? वो भी बताया गया है. Fifth. What is mint of word? यानि सब्द liar का क्या आर्थ है. ये भी उपर के concept में बता दिया गया है. Ballad. The ballad is a short story in the form of a song. The term ballad is derived from the word blary which means to dance. It was sung from village to village by minister Wu A. N. A. living in this way. Next. A ballad is composed in simple stanza, generally of two or four lines. Literaturery ballad means a dancing song, a song to be sung by dancer. According to edition, ballad is a darling song of the common people. Originally, it was sung from village to village. The ballad is the song of adventures. Kind of ballads, ballads के परकार, यानि टू काइंड्स, फर्स्ट ओथेंटिक बैलड्स, सेकिंड लिट्रेचरी बैलड्स, सम इन पोर्टेंस एक्जाम्पिल बैलड्स, बैलड के कुछ मेहत्वकून उदारन. Keats, Lobly Demsons Mercy, कीट का Lobly Demsons Mercy, महन बैलड है, कोल्रीज, क्रेस्टेबल, कुबले खान, चीवचेज, दा नट ब्राउन, मेड, कोल्रीज के बैलड्स से हैं. Notes, some importance question for exams, एक्जाम्पिल से सम्मंदित कुछ मेहत्वकून परसन. First question, Write to Ballad Name, दो बैलड के नेम बताईए, जो उपर के concept में आ चुके हैं. Second, what is meant the word Blair, ब्लेर का क्या रत है, ये भी उपर के concept में आ चुका. Third question, How many kinds of ballots are there, यानि बैलड के कितने परकार है, उपर के concept में आ चुका. Fourth, who wrote Lobly Demsons Mercy, यानि Lobly Demsons Mercy, किसने लिखा, ये भी उपर के concept में दिया गया है. Ode, Ode is also a kind of lyric but much more lengthy and elaborate. The ode is always in the form of an address. It is excelled or dignified both in language and thought. Anode is organ in Greek, it is a serious and dignified composition. It is longer than the lyric proper, it is in the form of address. The Latin poet Pindar invented this form, Ode. The term Ode was coined from the Greek word, its meaning to sing, इसका रद होता है, to sing. Kinds of Ode, Ode के परकार, two kinds. First, Pindaric Ode या Regular Ode. Second, Horation Ode या Irregular Ode. Next, Main Feature Character या Character इज ओपोड. Ode के कुछ मेहतोगुन, गुन या Quality. First, It is longer than lyric. Second, Anode is a serious and dignified composition. Third, It is in the form of address. Fourth, Sometimes Ode is used to commemorate some importance. Second, Public Occasion. Next, Note. John Keet was the greatest title of Ode. Keet's Ode Twentum. Thomas Gray, The Bird, The Progress of Poesie. Collins Ode to Fear. ये कुछ मेहतोगुन, Ode है. Pop Ode on Solitude. Note. Some important question for exams. Exam की दरश्टी से कुछ मेहतोगुन, question. First, Right Major Character इज ओपन Ode. Ode के कुछ मेहतोगुन, कुण बताईए, जो उपर concept में बताई गए है. Second, Difference between Ode and Larrick. यानि, Ode और Larrick के बीच में क्या भिंता है, वो बताईए, जो उपर concept में आ चुकी है. Third, Name Two Kinds of Ode, यानि, Ode के दो परकार, जो उपर बताई गए है. Fourth, Give Example Ode, यानि, Two Ode, यानि, किनी दो परकार के Ode के उधारन दीजे, वो भिंताईए, वो भिंताईए, वो भिंताईए, जो उपर के concept में आ चुके हैं. Sonate The term sonate is derived from Italian word sonata. Sonato word in Italian language means a little sound or strand. A sonate is a short poem of lyrical nature to be sung along with a musical instrument. Next, it is a poem of fourteen decasalibre lines that are iambic pentameters. Pat Raj wrote his sonate to express his deep love for his beloved Laura and it is known as the classical sonate. Kinds of sonate, sonate ke परकार, first Pat Rajan or the Italian sonate. Pat Rajan sonate is divided into two parts. First, the octave यानी eight lines. It rhyme scheme A, double B, A, double B, A, double B, A, यानी abba, abba. Second, the fastest six lines यानी छें पंगतियां. Its rhyme scheme C, D, E, C, D, E or C, D, C, D, C, D. एक्जम्पल्स, Milton Sonich, Blindness ये इटालियन सनट का एक्जम्पल है. वैट वैट वाज दा फर्स्ट इंग्लिस सनटर. वैट पहला अंग्रेजी का सनटर था. वो यूजड पैटराचन फोर्म जिसने पैटराचन फोर्म को प्योग मिलाया या प्रयोग किया. दा फर्स्ट सनटर इन इंग्लेंड और इंग्लेंड में पहला सनटर वाज सर फिलिप सिडिनी, सर फिलिप सिडिनी थे. सेकिंड इंगलिश सनट और सेक्सपीरियन सनट यानि इंगलिश सनट को सेक्सपीरियन सनट भी कहा जाता है जो सेक्सपीर ने इन्वेंटिड या बनाता है खो जाता सेक्सपीर गेव ए न्यू ब्यूटी एन फ्लेक्सिबिलिटी टू दा सनट Saxpyrness को एक नहीं दिशादी और flexibility परदान की He divided his sanat into three quartains उसने अपने sanat को तीन पंक्तियों, quartains and a couplet और एक couplet में divide गिया The rhyme of Saxpyr sanat Saxpyr sanat की rhyme A, B, A, B, C, D, C, D, E, F, E, F, O, G This new form यह नई अवस्ता is noun as the Saxpyr sanat इसको Saxpyr sanat के नाम से जाना गया After him उनके नाम के साथ He wrote 154 sanat उन्होंने 154 sanat लिखे His sanat are addressed mostly to उसके जाततर sanat सम्मोदित है A, Dark Lady and W, H और W, H को William Wordsworth राइट for him William Wordsworth ने उनके बारे में लिखाए With this key Saxpyr unlocked his heart Example True love, time and love यह Saxpyr के महतकून सनत है Note Some important question for exams Examse से सम्मंदित महतकून Question First, define sanat Sanat को परिवासित कीजिए Second, how many lines are there in a sanat यानि एक sanat में कितनी पंक्तिया होती है Third, give any two characteristics of sanat Sanat के दो गुन बताए Fourth question What is the meaning of Italian word sanato Sanato का क्या आर्थ होता है Fifth, give names of two famous sanat यानि किनी दो परसिद sanat रों के नाम Six, what is the other name of English sanat यानि इंगलिस sanat का दूसरा नाम क्या है Next, what are the two kind of sanat दो परकार के sanat रों के नाम बताए साथियों सभी question के answer उपर के concept में आ चुके हैं या आपकी skill परकेने के लिए हैं आप वहाँ जाकर इनको ओके साथियों हम आसा करते हैं कि आपको हमारी एए वीडियो अवस्थ से पसंद आई होगी अपनी परिक्साओ की तैयारी के लिए हमारी वीडियो की प्ले लिस्ट को अवस्थ से देखें जिससे आपकी तैयारी अच्छी तरह से हो सके वहाँ पर आपको अपने कोर्स के आधार पर पूरी जानकारी प्राप्त होगी और आपकी तैयारी अच्छी तरह से होगी वीडियो की प्ले लिस्ट का लिंक इस वीडियो के डैस्क्रेप्शन में दिया गया है इसके अलावा आप सर्च करके प्ले लिस्ट पर जा सकते हैं इसका लिंक भी इस वीडियो के डैस्क्रेप्शन में दिया गया है धन्यवाद साथियो मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसे ही महत्पून कंसेप्ट वेब परसनों के साथ तब तक के लिए नमस्कार जैहिन जैभारत जैभारती